कल कल बहता हुआ जर्णा और चारो तरफ हर्याली यह किसी मूवी या जंगल का सीन नहीं बलकि या द्रश्च है गौलियर में रहने वाली नीतू बंसल के घर का जिन्होंने अपने गर की छत को इस तरह से सजाया है मानो आप किसी जंगल में बैटे हूँ उन्होंने बताया कि उन्होंने बस्पन से ही गार्णिंग का बेहर शौक था और आज भी वे अपने इसी शौक को पूरा कर रही है नमस्ते नीतू बंसल मैं गार्णिंग का थोड़ा शौक रखती हूँ इसलिए अब आजकल मैंने चोटे चोटे ट्रे गार्डन नॉर्मल मतलब शौक के तौर पर बना के गिफ्ट भी करती हूँ सैल भी करने लगे हूँ आजकल गार्णिंग का शौक तो मुझे बच्पन से ही था लेकिन शादी के बाद वो थोड़ा कम हो गया था बच्चे चोटे थे अब बच्चे बड जाद हैं कि नीतू का प्रकरती प्रेम केवल उनके घर की छत तक ही सिमित नहीं है बलकि वे पूरे देश में चल रहे विख्यात में संद शौकरोड की जलाद देख्ष भी हैं और ना जाने कितने ही पेड़ पौदे लोगों को विचित भी कर चुकी हैं अभी भी वे अपन जिसमें कुछ ऐसी पौदे भी हैं जिनने में बहार से लाया हुआ है जिसे बर्ड ऑफ परडाइज है हैली कॉर्णिया है और ब्रहम कमल है वाटर लिलीज है काफी बहुत सारी वेराइटी के गुड़हल है चंपा है अडेनियम है कुछ अडेनियम मेरे ऐसे भी हैं जिनको बैंगन और पपीता कुछ पल के पौधे भी लगे हुए हैं पपीता है अंगूर है चीकू है नीवू है नीतू के पती विजय बंसल भी उन्हें उनके इस कारे में काफी सहयोग करते हैं इसके लावा उनका कहना है कि किसी भी पेड पौधों को लगाना एक तपस्या की समा यह बहुत अच्छी बात है तारीव की बात के लावा सबसे पॉजिटिव पॉइंट है कि अपना खुद का समय बहुत अच्छे से पास कर पाती हैं पेड लगाना उनको पालना पूस्थना बढ़ा करना मेरी खास से एक तपस्या के बरावर ही है पेड़ों को बड़े होते देखना उसको खुशी लेना तो यह खुद के लिए भी अच्छा है और प्रक्रति के लिए तो अच्छा है हीrest जो समाज में यह कर रहे हैं जी स यह जीरिए रट प्रक्रति के लिए प्लेभानेंद्र नीतू दौरा किये जा रहे प्रयासों के लिए उन्हें सरहना की साथ साथ काफ़ी जगे सम्मानित भी किया गया है उनका कहना है कि अगर किसी के पाए स्थान है तो वे तरभैनी लगा कर अपना संगल पूरा करना चाहती है जिसके लिए लोग उनसे संपर्क कर सकते हैं